तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 10th के पोइट्री के first chapter dust of snow. Dust of snow के पोएट है Robert Frost. Dust of snow का हिंदी होता है बर्फ की धूल। स्नो का हिंदी हो गया बर्फ और डस्ट का हिंदी हो गया धूल, यानी बर्फ की धूल। जिसके पोएट है रॉबर्ट फ्रॉस्ट। रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखे हैं dust of snow. Dust of snow यानी बर्फ की धूल, जिसके स्टेंजा को हम लोग देखते हैं। इसमें दो स्टेंजा दिया हुआ है, दो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेंजा दिया हुआ है, जो कि सबसे छोटा पोयम है, जिसको देखते हैं। पहला स्टेंजा ये रहा और दूसरा स्टेंजा ये रहा। तो हम लोग पहले पहले स्टेंजा को देखते हैं, उसके बाद से दूसरे स्टेंजा को देखेंगे। तो पहला स्टेंजा दिया हुआ है the way. The way का मतलब होता है तरीका, एक क्रो, क्रोमिस एक कौवा, यानी एक कौवे के तरीके से सूख, सूख में हिलाना, हिला दिए, डाउन ऑन मी मेरे ऊपर हिला दिए, मिमिस मेरे ऊपर यानी रॉबर्ट फ्रॉस्ट के ऊपर हिला दिए। The dust of snow बर्फ की धूल, यानी बर्फ के धूल मेरे ऊपर हिला दिया, यानी एक कौवा था जिसने डस्ट ऑफ snow को गिरा दिया, यानी हिला दिया। From a hemlock tree, hemlock tree से, यानी एक कौवा जो था हेमलक ट्री के ऊपर बैठा हुआ था और उसके नीचे जो थे कवि यानी रॉबर्ट फ्रॉस्ट खड़े थे, और उसी धतूरे के फिर ट्री से यानी हेमलक ट्री से उसने क्या किया, उस डस्ट ऑफ snow को गिरा दिया। यही दिया हुआ है। हिंदी भी एक बार देख लेते हैं। कवि एक धतूरे के वृक्ष के नीचे खड़ा हुआ था। वृक्ष पर बैठे हुए एक कौवे ने वृक्ष को हिलाया। वृक्ष पर यानी हेमलक ट्री पर एक कौवा बैठा हुआ था और वृक्ष को हिलाया और बर्फ के कर कवि पर गिर गए और बर्फ के कर जो थे कवि के ऊपर गिर गए। सेकेंड स्टेंजा है has has given my heart, मेरा हृदय ए चेंज ऑफ मूड बदल गया, और मेरा मनोदशा जो था वह वह क्या हो गया, बदल गया। And saved some some part of day, और एक दिन का कुछ हिस्सा सेव्ड यानी बचा लिया, एक दिन का कुछ हिस्सा हिस्सा जो था वो बचा लिया। I had ruined, जो मैंने बर्बाद किया था। हिंदी देखते हैं इसका। कवि दुखी मनोदशा में था। जो कवि जो था वो रॉबर्ट हेमलक ट्री के नीचे था और वह कवि दुखी मनोदशा में था। जब एक कौवे ने उसके ऊपर बर्फ के कर गिरा दिए, जब एक कौवे ने उसके ऊपर बर्फ के कर गिरा दिए, उस इस इससे उसकी मनोदशा परिवर्तित हो गई। यानी कवि दशा कर रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो थे उनके मन मूड क्या हुआ, चेंज हो गया, परिवर्तित हो गया, बदल गया और वह दिन के शेष भाग में दुखी रहे। यहाँ पर दुखी रहे दे दिया है, गलती दे दिया है, वो बाकी वह दिन के शेष भाग में खुश रहे, ऐसा यहाँ पर होना चाहिए था। यानी उसने क्या किया, Saved up part of a day, यानी एक दिन का कुछ हिस्सा बचा लिया जो जो वह बर्बाद होने वाला था, पूरा दिन उनका मूड ऑफ होने वाला था। जैसे ही बर्फ़ का कर गिरा उनके शरीर पर उनका मन चेंज हो गया। I had ruined, और मैंने आ, जो मैंने बर्बाद किया था मैंने उसे बचा लिया। Thanks for watching my video.